नमस्कार मित्रों, Desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कक्षा 12 हिंदी गद्य के प्रथम अध्याय का अध्ययन करने वाले हैं, जिसका नाम है rashtra ka swaroop और इसके लेखक हैं वासुदेव शरण अग्रवाल जी। चलिए अपने चैप्टर पर चलते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहली चीज़ यहाँ पर इन्होंने लिखी है भूमि। देखिए ये क्या कहना चाहते हैं, कह रहे हैं कि भूमि, भूमि पर बसने वाला जन और जन की संस्कृति, इन तीनों के सम्मिलन से राष्ट्र का स्वरूप बनता है। यानी राष्ट्र के स्वरूप का निर्माण करने के लिए तीन चीज़ों की आवश्यकता है। सबसे पहली चीज़ तो भूमि, दूसरी चीज़ भूमि पर बसने वाला जन अर्थात हम लोग, और जन की संस्कृति अर्थात हमारी संस्कृति। तो इन्होंने कहा कि भूमि, भूमि पर बसने वाला जन और जन की संस्कृति, इन तीनों के सम्मिलन से राष्ट्र का स्वरूप बनता है। आगे कहते हैं कि भूमि का निर्माण देवों ने किया है, अर्थात देवताओं ने भूमि का निर्माण किया है। वह अनंत काल से हैं और वो अनंत काल से हैं। उसके भौतिक रूप, सौंदर्य और समृद्धि के प्रति सचेत होना हमारा आवश्यक कर्तव्य है। भूमि के पार्थिव स्वरूप के प्रति हम जितने अधिक जागृत होंगे, उतनी ही हमारी राष्ट्रीयता बलवती हो सकेगी। पार्थिव स्वरूप अर्थात जो पृथ्वी हम देख रहे हैं उसके स्वरूप के प्रति हम जितने ज़्यादा जागरूक होंगे उतनी ही हमारी राष्ट्रीयता बलवती हो सकेगी, यानी उतना ही हमारी राष्ट्रीयता की भावना मजबूत होगी। यह पृथ्वी सच्चे अर्थों में समस्त राष्ट्रीय विचारधाराओं की जननी है। यहाँ पे बहुत बड़ी बात इन्होंने कही कि यहाँ पृथ्वी सच्चे अर्थों में समस्त राष्ट्रीय विचारधाराओं की जननी है। जननी मतलब जन्म देने वाली अर्थात माता। जो राष्ट्रीयता पृथ्वी के साथ नहीं जुड़ी वह निर्मूल होती है। निर्मूल अर्थात जैसे एक बीज हो और उससे कोई पौधा अंकुरित ना हो तो वो निर्मूल हो गया। ठीक है, एक तरह से कह सकते हैं कि जो राष्ट्रीयता पृथ्वी से के साथ नहीं जुड़ी वह निर्मूल होती है, अर्थात उसका कोई मूल नहीं होता। ठीक है, यहाँ ओ सॉरी राष्ट्रीयता की जड़ें पृथ्वी में जितनी गहरी होंगी उतना ही राष्ट्रीय भावों का अंकुर पल्लवित होगा। राष्ट्रीयता की जड़ें पृथ्वी में जितनी गहरी होंगी, अर्थात जितनी गहरी राष्ट्रीयता की जड़ें होंगी उतना ही राष्ट्रीय भावों का अंकुर, अंकुर जैसे बीज से अंकुर निकलता है वही चीज़ पल्लवित होगा, अर्थात फलेगा फूलेगा। इसीलिए पृथ्वी के भौतिक स्वरूप की आद्योपांत, आद्योपांत अर्थात शुरू से लेकर अंत तक, जानकारी प्राप्त करना, उसकी सुंदरता, उपयोगिता और महिमा को पहचानना आवश्यक धर्म है। यहाँ पर इन्होंने कहा कि इसलिए पृथ्वी के भौतिक स्वरूप की आद्योपांत, आद्योपांत यानी आरंभ से लेकर अंत तक, यानी पृथ्वी के स्वरूप की आद्योपांत यानी आरंभ से लेकर अंत तक की जानकारी प्राप्त करना, उसकी सुंदरता, उपयोगिता और महिमा को पहचानना आवश्यक धर्म है। इस कर्तव्य की पूर्ति सैकड़ों हजारों प्रकार से होनी चाहिए, अर्थात जितने प्रकार से आप अपने कर्तव्य की पूर्ति कर सके सभी प्रकार से आपको अपने कर्तव्य की पूर्ति करनी चाहिए। पृथ्वी से जिस वस्तु का संबंध है, चाहे वह छोटी हो या बड़ी, उसका कुशल प्रश्न पूछने के लिए हमें कस, कमर कसनी चाहिए। ठीक है, पृथ्वी का सांगोपांग अध्ययन जागरणशील राष्ट्र के लिए बहुत ही आनंदप्रद कर्तव्य माना जाता है। गांवों और सड़कों में सैकड़ों केंद्रों से इस प्रकार के अध्ययन का सूत्रपात होना आवश्यक है। उदाहरण के लिए पृथ्वी की उपजाऊ शक्ति को बढ़ाने वाले मेघ जो प्रतिवर्ष समय पर आकर अपने अमृत जल से इसे सींचते हैं, हमारे अध्ययन की परिधि, परिधि मतलब सीमा, सीमा के अंतर्गत आने चाहिए। ठीक है, उन मेघों से परिवर्धित प्रत्येक तृणलता और वनस्पति का सूक्ष्म परिचय प्राप्त करना ही हमारा कर्तव्य है। ये बात ध्यान से समझिए कि उन मेघ जलों से परिवर्धित, परिवर्धित मतलब जो अच्छी तरह से बढ़ा हुआ हो या बढ़ाया गया हो, यानी उन मेघ जलों से, पानी से जो प्रत्येक तृणलता, तृणलता यानी छोटी-छोटी तृणलता जो होती हैं, और वनस्पति, वनस्पति मतलब जो पेड़ पौधे होते हैं, सभी वनस्पति के अंतर्गत आ जाते हैं, का सूक्ष्म परिचय यानी विशेष रूप से अच्छा परिचय यानी अच्छा ज्ञान प्राप्त करना ही हमारा कर्तव्य है। तो आपको ये बात समझ में आ गई कि परिवर्धित मतलब होता है बढ़ा या बढ़ाया गया। ठीक, आगे कहते हैं कि इस प्रकार जब चारों ओर से हमारे ज्ञान के कपाट, कपाट मतलब नेत्र कह सकते हैं, खुलेंगे, तो जो इस प्रकार जब चारों ओर से हमारे ज्ञान के कपाट खुलेंगे तब सैकड़ों वर्षों से शून्य और अंधकार से भरे हुए जीवन के क्षेत्रों में नया उजाला दिखाई देगा। धरती माता की कोख में अमूल्य निधियां भरी हैं, जिनके कारण वह वसुंधरा कहलाती है। उससे कौन परिचित ना होना चाहेगा। ठीक है, लाखों करोड़ों वर्षों से अनेक प्रकार की धातुओं को पृथ्वी के गर्भ में पोषण मिला है। आसान आसान शब्द है, इसलिए कुछ भी हिंदी बताने जैसा नहीं है, इसलिए मैं आगे चल रहा हूँ। ठीक है, दिन रात बहने वाली नदियों ने पहाड़ों को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी की देह को सजाया है। हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए इन सब की जांच पड़ताल अत्यंत आवश्यक है। अभ्युदय मतलब उन्नति। ठीक है, तो अभ्युदय मतलब उन्नति, तो हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए, आर्थिक मतलब वही मतलब जैसे धन, तो एक तरह की आर्थिक स्थिति वो हो गई, ठीक है। तो हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए इन सब की जांच पड़ताल अत्यंत आवश्यक है। पृथ्वी की गोद में जन्म लेने वाले जड़ पत्थर कुशल शिल्पियों से संवारे जाने पर अत्यंत सौंदर्य के प्रतीक बन जाते हैं, जैसे कि सोना, हीरा, ये सब मिलता है और फिर इसको सुनार अच्छी तरह से सजाकर आभूषण का रूप देते हैं। तो नाना यानी विभिन्न भांति के अनगढ़ नग विंध्य की नदियों के प्रवाह में सूर्य की धूप से चिलकते रहते हैं, यानी वो नदियों में पड़े हैं जैसे मोती, तो वो नदियों में पड़ा है, समुद्र में पड़ा है, तो सूर्य की धूप जब उस पर पड़ती है तो वो चमकता है। ये चीज़ वहाँ पर, यहाँ पर वो कहना चाहते हैं। उनको जब चतुर कारीगर पहलदार कटाव पर लाते हैं तब उनके प्रत्येक घाट से नई शोभा और सुंदरता फूट पड़ती है, वे अनमोल हो जाते हैं। देश के नर नारियों के रूप मंडल और सौंदर्य प्रसाधन में इन छोटे पत्थरों का भी सदा से कितना भाग रहा है, जैसे सोना, चांदी, हीरा, मोती। अतएव हमें उनका ज्ञान होना भी आवश्यक है। पृथ्वी और आकाश के अंतराल में जो कुछ सामग्री भरी है, पृथ्वी के चारों ओर फैले हुए गंभीर सागर में जो जलचर एवं रत्नों की राशि राशियां हैं, उन सब के प्रति चेतना और स्वागत के नए भाव राष्ट्र में फैलने चाहिए। राष्ट्र के नवयुवकों के हृदय में उन सबके प्रति जिज्ञासा की नई किरण जब तक नहीं फूटती तब तक हम सोए हुए के समान हैं। विज्ञान और उद्यम, उद्यमी आपने सुना होगा, यानी जो लोग व्यापार करते हैं तो वही व्यापार। तो विज्ञान और उद्यम दोनों मिल, दोनों ने, दोनों को मिलाकर राष्ट्र के भौतिक स्वरूप का एक नया ठाट खड़ा करना है। यह कार्य प्रसन्नता, उत्साह और अथक यानी कभी ना थकने वाला परिश्रम के द्वारा नित्य आगे बढ़ाना चाहिए। हमारा यह ध्येय हो, यानी हमारा ये उद्देश्य हो कि राष्ट्र में जितने हाथ हैं उनमें से कोई भी इस कार्य में भाग लिए बिना रीता ना रहे। रीता मतलब बचा ना रहे, यानी सभी लोग भाग लें। तभी मातृभूमि की पुष्कल समृद्धि और समग्र रूप मंडल प्राप्त किया जा सकता है। पुष्कल मतलब प्रचुर या अधिक कह सकते हैं, ठीक है, यानी पूरी तरह से समृद्धि होगी, ठीक है। अब आगे उन्होंने कहा जन, तो आगे जो है वो कहते हैं जन यानी मातृभूमि पर निवास करने वाले मनुष्य राष्ट्र का दूसरा अंग है, ठीक है। पृथ्वी हो और मनुष्य ना हो तो राष्ट्र की कल्पना असंभव है। पृथ्वी और जन दोनों के सम्मिलन से ही rashtra ka swaroop संपादित होता है, अर्थात बनता है। जन के कारण ही पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है। पृथ्वी माता है और जन सच्चे अर्थों में पृथ्वी का पुत्र है, यानी पृथ्वी माता है और जन यानी उस पर निवास करने वाले लोग सच्चे अर्थों में पृथ्वी के पुत्र हैं।
माता भूमि पुत्रो अहं पृथ्व्याः, भूमि माता है, मैं उसका पुत्र हूँ। तो जन के हृदय में इस सूत्र का अनुभव ही राष्ट्रीयता की कुंजी है। इस भावना से राष्ट्र निर्माण के अंकुर उत्पन्न होते हैं, यानी जैसे बीज में अंकुर फूटता है वो चीज़। बहुत ज़्यादा बड़े शब्दों का प्रयोग नहीं किया गया है जो समझने में आपको दिक्कत हो, बहुत आसान है, ठीक है। तो यह भाव जब सशक्त रूप में जागता है तब राष्ट्र निर्माण के स्वर वायुमंडल में भरने लगते हैं। इस भाव के द्वारा ही मनुष्य पृथ्वी के साथ अपने सच्चे संबंध को प्राप्त करते हैं। जहाँ यह भाव नहीं है वहाँ जन और भूमि का संबंध अचेतन, यानी एक ऐसा चेतन, अचेतन मतलब आप कह सकते हैं जैसे शरीर से प्राण निकल जाएं, ठीक है, जैसे आप सो जाते हैं तो वो अचेतन हो गया। तो संबंध अचेतन और जड़, जड़ यानी जैसे पेड़ की जड़ होती है वो एक ही स्थान पर टिकी रहती है और कहीं नहीं जाती, ठीक है। तो संबंध अचेतन और जड़ बना रहता है। जिस समय भी जन का हृदय भूमि के साथ माता और पुत्र के संबंध को पहचानता है, उसी क्षण आनंद और श्रद्धा से भरा हुआ उसका प्रणाम भाव मातृभूमि के लिए इस प्रकार प्रकट होता है। नमो मातृ पृथ्वी, नमो मातृ पृथ्वी। माता पृथ्वी को प्रणाम है, माता पृथ्वी को प्रणाम है। यह प्रणाम भाव ही भूमि और जन का दृढ़ बंधन है। इसी दृढ़ भित्ति, भित्ति मतलब दीवार, पर राष्ट्र का भवन तैयार किया जाता है। इसी दृढ़ चट्टान पर राष्ट्र का चिर जीवन आश्रित रहता है। चिर मतलब आप अमर भी कह सकते हैं, अनंत काल तक। इसी मर्यादा को मानकर राष्ट्र के प्रति मनुष्यों के कर्तव्य और अधिकारों का उदय होता है। जो जन पृथ्वी के साथ माता और पुत्र के संबंध को स्वीकार करता है, उसे ही पृथ्वी के वरदानों में भाग पाने का अधिकार है। माता के प्रति अनुराग और सेवा भाव पुत्र का स्वाभाविक कर्तव्य है। अनुराग अर्थात माता से प्रेम और सेवा भाव यानी माता की सेवा करने का भावना। तो वह एक निष्कारण कर्म है, धर्म है। स्वार्थ के लिए पुत्र का माता के प्रति प्रेम पुत्र के अध अधः पतन को सूचित करता है। अगर आप अपनी माता से स्वार्थ के लिए प्रेम करते हैं, स्वार्थ से प्रेम करते हैं, तो निश्चित रूप से आपका पतन हो जाएगा, यानी आप समाप्त हो जाएंगे, आपका विनाश हो जाएगा। तो जो जन मातृभूमि के साथ अपना संबंध जोड़ना चाहता है उसे अपने कर्तव्यों के प्रति पहले ध्यान देना चाहिए। माता अपने सब पुत्रों को समान भाव से चाहती है। इसी प्रकार पृथ्वी पर बसने वाले जन बराबर हैं, यानी उनमें ऊंच नीच की कोई भावना नहीं है। ये आगे भी कहते हैं कि उनमें ऊंच और नीच का भाव नहीं है। जो मातृभूमि के उदय के साथ जुड़ा हुआ है वह समान अधिकार का भागी है। पृथ्वी पर निवास करने वाले जनों का विस्तार अनंत है।
नगर और जनपद, ठीक है, पुर और गांव, जंगल और पर्वत नाना प्रकार के जनों से भरे हुए हैं, यानी सभी जगह पर बहुत सारे लोग रहते हैं, ठीक है। आगे उन्होंने कहा कि ये जन अनेक प्रकार की भाषाएं बोलने वाले, यानी आप 10 किलोमीटर के अंदर में जाएंगे, 10 नहीं लेकिन 50 किलोमीटर के अंदर में आप यात्रा करेंगे तो आपको भाषा थोड़ी सी बदली हुई मिल जाएगी, ठीक है, हमारे ही क्षेत्र में, कहीं दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो वही चीज़ वो कह रहे हैं कि ये जन अनेक प्रकार की भाषाएं बोलने वाले और अनेक धर्मों के मानने वाले हैं, जैसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। फिर भी ये मातृभूमि के पुत्र हैं और इस कारण उनका सौहार्द भाव अखंड संबंध है। यानी वो कह रहे हैं कि इस कारण उनका सौहार्द भाव अखंड है। सभ्यता और रहन सहन की दृष्टि से जन एक दूसरे से आगे पीछे हो सकते हैं। भाई कोई अमीर है, कोई गरीब है, किसी के संस्कार अच्छे हैं, किसी के हो सकता है थोड़े से कम अच्छे हों। तो इसलिए वो कहते हैं कि सभ्यता और रहन सहन की दृष्टि से, रहन सहन मतलब कोई अमीर होगा तो उसका रहन सहन बहुत अच्छा होगा, गरीब होगा तो रहन सहन थोड़ा सा कम अच्छा होगा। तो सभ्यता और रहन सहन की दृष्टि से जन एक दूसरे से आगे पीछे हो सकते हैं, किंतु इस कारण से मातृभूमि के साथ उनका जो संबंध है उसमें कोई भेदभाव उत्पन्न नहीं हो सकता। पृथ्वी के विशाल प्रांगण में, प्रांगण मतलब आंगन आप एक तरह से कह सकते हैं, ठीक है, तो पृथ्वी के विशाल प्रांगण में सब जातियों के लिए समान क्षेत्र है, ठीक है। समन्वय यानी भेदों की एकता, समन्वय का मतलब भेदों की एकता, ठीक है। तो समन्वय के मार्ग से भरपूर प्रगति और उन्नति करने का सबको एक जैसा अधिकार है। किसी जन को पीछे छोड़कर राष्ट्र आगे नहीं बढ़ सकता। कुछ भी बहुत बड़े शब्द नहीं है, इसलिए बहुत ज़्यादा इजी है, आराम से पढ़ सकते हैं इसको। कि अतएव राष्ट्र के प्रत्येक अंग की सुध हमें लेनी होगी। राष्ट्र के शरीर के एक भाग में यदि अहंकार और ओ, अंधकार और निर्बलता का निवास है तो समग्र राष्ट्र का स्वास्थ्य उतने अंश में असमर्थ रहेगा। जैसे आपके एक पैर में नीचे फोड़ा हो जाए तो आपको चलने में दिक्कत होगी ना, तो वो एक क्षेत्र जो है वो कैसा हो जाएगा, असमर्थ हो जाएगा चलने में। उसी तरह से कहते हैं कि जितने भाग में राष्ट्र के अंधकार और निर्बलता का निवास है तो उतने समग्र राष्ट्र का स्वास्थ्य उतने अंश में असमर्थ रहेगा, ठीक है। इस प्रकार समग्र राष्ट्र को जागरण और प्रगति की एक जैसी उदार भावना से संचालित होना चाहिए, यानी आगे बढ़ना चाहिए। जन का प्रवाह अनंत होता है, थोड़ा सा ऊपर, जन का प्रवाह अनंत होता है। सहस्त्रों वर्षों से भूमि के साथ राष्ट्रीय जन ने तदात्म प्राप्त किया है। तदात्म प्राप्त, देखिए ये जो यहाँ पे आया एक वर्ड कि तदात्म प्राप्त प्राप्त किया है, तदात्म्य का मतलब होता है, सीधे सीधे हम कह सकते हैं कि एकत्व समर्पण, ठीक है। आपकी बुक में भी दिया है, आप देख सकते हैं तो सहस्त्रों वर्षों से भूमि के साथ राष्ट्रीय जन ने तदात्म्य प्राप्त किया है। जब तक सूर्य की रश्मियाँ नित्य प्रातःकाल भुवन को अमृत से भर देती हैं, तब तक राष्ट्रीय जन का जीवन भी अमर है। इतिहास के अनेक उतार चढ़ाव पार करने के बाद भी राष्ट्र निवासी जन नई उठती लहरों से आगे बढ़ने के लिए अजर अमर हैं। जन का संततवाही जीवन नदी के प्रवाह की तरह है, जिसमें कर्म और श्रम के द्वारा उत्थान के अनेक घाटों का निर्माण करना होता है। उत्थान मतलब आगे बढ़ने के लिए, तो आपको कर्म भी करना है और श्रम भी करना है। अब अगली चीज़ जो आती है वो है संस्कृति। अब तीसरी चीज़ है संस्कृति। तो कहते हैं कि राष्ट्र का तीसरा अंग जन की संस्कृति है। मनुष्य ने युगों युगों में जिस सभ्यता का निर्माण किया है वही उसके जीवन की श्वास प्रश्वास है। बिना संस्कृति के जन की कल्पना कबंध मात्र है। कबंध मात्र आप कह सकते हैं सिर कटा धड़, यानी ऐसा धड़ जिसका सर ना हो। तो संस्कृति ही जन का मस्तिष्क है। संस्कृति के विकास और अभ्युदय के द्वारा ही राष्ट्र की वृद्धि संभव है। राष्ट्र के समग्र रूप में भूमि और जन के साथ साथ जन की संस्कृति का महत्वपूर्ण स्थान है। यदि भूमि और जन अपनी संस्कृति से विरहित कर दिए जाएं, यानी अलग कर दिए जाएं, तो राष्ट्र का लोप समझना चाहिए। जीवन के विटप का पुष्प संस्कृति है। विटप मतलब वृक्ष या पेड़ कह सकते हैं। तो जीवन के विटप का पुष्प संस्कृति है। संस्कृति के सौंदर्य और सौरभ में ही राष्ट्रीय जन के जीवन का सौंदर्य और यश अंतर्निहित है, अर्थात उसमें समाया है। ज्ञान और कर्म दोनों के पारस्परिक प्रकाश की संज्ञा संस्कृति है। भूमि पर बसने वाले जन के जन ने ज्ञान के क्षेत्र में जो सोचा है और कर्म के क्षेत्र में जो रचा है, दोनों के रूप में हमें राष्ट्रीय संस्कृति के दर्शन मिलते हैं। जीवन के विकास की युक्ति ही संस्कृति के रूप में प्रकट होती है। प्रत्येक जाति अपनी अपनी विशेषताओं के साथ इस युक्ति को निश्चित करती है और उससे प्रेरित संस्कृति का विकास करती है। इस दृष्टि से प्रत्येक जन की अपनी अपनी भावना के अनुसार पृथक पृथक यानी अलग अलग संस्कृतियाँ राष्ट्र में विकसित होती हैं, परंतु उन सब का मूल आधार पारस्परिक सहिष्णुता और समन्वय पर निर्भर है। सहिष्णुता का मतलब होता है सहनशीलता और समन्वय, समन्वय का अर्थ होता है भेदों की एकता। ठीक है। जंगल में जिस प्रकार अनेक लता, वृक्ष और वनस्पति अपने अदम्य भाव से उठते हुए पारस्परिक सम्मिलन से अविरोधी अविरोधी अर्थात जिसका कोई विरोध ना कर सके, ठीक है। आगे देखिए, स्थिति प्राप्त करते हैं, उसी प्रकार राष्ट्रीय जन अपनी संस्कृति के द्वारा एक दूसरे के साथ मिलकर राष्ट्र में रहते हैं। जिस प्रकार जल के अनेक प्रवाह नदियों के रूप में मिलकर समुद्र में एक रूपता प्राप्त करते हैं, उसी प्रकार राष्ट्रीय जीवन की अनेक विधियां राष्ट्रीय संस्कृति में समन्वय प्राप्त करती हैं। समन्वय युक्त जीवन ही राष्ट्र का सुखदायी रूप है। आगे कहते हैं, समन्वय मैंने बताया था आपको, यानी भेदों की एकता, ठीक है। साहित्य, कला, नृत्य, गीत, आमोद प्रमोद अनेक रूपों में राष्ट्रीय जन अपने अपने मानसिक भावों को प्रकट करते हैं। आत्मा को आत्मा का जो विश्वव्यापी आनंद भाव है वह इन विविध रूपों में साकार होता है। यद्यपि ब्रह्मा रूप की दृष्टि से संस्कृति के ये बाहरी लक्षण अनेक दिखाई पड़ते हैं, किंतु आंतरिक आनंद की दृष्टि से उनमें एक सूत्रता है। जो व्यक्ति सहृदय है वह प्रत्येक संस्कृति के आनंद पक्ष को स्वीकार करता है और उससे आनंदित होता है। इस प्रकार की उदार भावना ही विविध जनों से बने हुए राष्ट्र के लिए स्वास्थ्यकर है। गांवों और जंगलों में स्वच्छंद जन्म लेने वाले लोकगीतों में, स्वच्छंद मतलब खुले विचारों से, जिनमें कोई रोक टोक ना हो, ठीक है, तो गांवों और जंगलों में स्वच्छंद जन्म लेने वाले लोकगीतों में, तारों के नीचे विकसित लोक कथाओं में संस्कृति का अमित भंडार भरा हुआ है, जहाँ से आनंद की भरपूर मात्रा प्राप्त हो सकती है। राष्ट्रीय संस्कृति के परिचय काल में उन सब का स्वागत करने की आवश्यकता है। पूर्वजों ने चरित्र और धर्म, विज्ञान, साहित्य, कला और संस्कृति के क्षेत्र में जो कुछ भी पराक्रम किया है, उस सारे विस्तार को हम गौरव के साथ धारण करते हैं और उसके तेज को अपने भावी जीवन में साक्षात देखना चाहते हैं। यही राष्ट्र संवर्धन का स्वाभाविक प्रकार है। संवर्धन मतलब होता है तरक्की, ठीक है। जहाँ अतीत वर्तमान के लिए भार रूप नहीं है, जहाँ भूत वर्तमान को जकड़ कर नहीं रखना चाहता, वरन अपने वरदान से पुष्टि करके उसे आगे बढ़ाना चाहता है, उस राष्ट्र का हम स्वागत करते हैं। वासुदेव शरण अग्रवाल। यहाँ पर कुछ शब्दों के हिंदी अर्थ और अच्छी तरह से समझाए गए हैं, आप देख लीजिएगा। पूरा वीडियो लेक्चर देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ भी ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी हमारे साथ जुड़ सकें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आप इसी तरह से हमारे साथ अध्ययन कर सकें।